आप जब सब लोग बीमार होते हो, तब आप क्या करते हो? दवाई लेते हो, मेडिसिन खाते हो, और वो भी प्रॉपर टाइम स्लॉट्स के साथ, जैसे पैरासीटामोल हम हर आठ घंटे बाद खाते हैं। हम कभी भी अपनी मेडिसिन जो है बीमारी के टाइम पे कभी भी मिस नहीं करते। क्या हम उस टाइम ऐसा करते हैं कि यार अभी मेडिसिन नहीं खानी, अभी मन नहीं कर रहा, यार मैं अभी नहीं खाऊंगा। अगर मन नहीं भी कर रहा होता है ना, तब भी हम वो मेडिसिन लेते ही लेते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि हमें ठीक होना है जल्दी से जल्दी, हमें जल्दी से जल्दी फिट होना है, इसीलिए हम मेडिसिन लेते हैं ताकि जो भी हमारी बीमारी है, जो भी हमारी डिजीज है, वो खत्म हो जाए। और अगर मैं आपको इस टाइम पे बोलूं कि आप कोई भी ऐसा थॉट सोचते हैं या ऐसी कोई भी बात अपने आप के साथ करते हैं जो आपको ये एहसास दिलाती है कि जो आपकी डिजायर है वो आपके पास अभी नहीं है, तो ये थॉट सोचना, ये बात बोलना भी एक किस्म की बीमारी है। It is also a disease and इस डिजीज का नाम है डेस्परेशन। अब let me elaborate. हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल शाहरुख खान, ठीक है। अब इस टाइम पे, इस स्टेज ऑफ लाइफ में जहां पे Shahrukh Khan is very famous, he is very charming, ठीक है, उनके घर के बाहर हर टाइम आप जब भी देखोगे कोई ना कोई फैन खड़ा ही रहता है, राइट। पूरी दुनिया उनकी दीवानी है, उनका जो सिग्नेचर स्टेप है everybody tries to copy it. मतलब उनकी इतनी फैन फॉलोइंग है कि अगर वो कुछ ना भी करे, मतलब obviously he doesn't do that much, तब भी उनके लोग फैन हैं, तब भी लोग उन्हें कॉपी करते हैं, तब भी लोग उनके घर के बाहर खड़े होकर उनका नाम चिल्लाते हैं। तो क्या वो कभी भी अपने आप के साथ ये बोल सकते हैं, अपने आप को ऐसा एहसास दिला सकते हैं कि काश मेरा भी कोई फैन होता, कि काश मेरे घर के बाहर भी कोई लोग खड़े होते और मेरा नाम चिल्ला रहे होते, काश मेरा भी कोई ऐसा सिग्नेचर मूव होता जो सारी दुनिया कॉपी करने की कोशिश करती। क्या शाहरुख ऐसा कभी भी सोच सकते हैं? क्या शाहरुख कभी अपने आप को ऐसा बोल सकते कि काश मैं भी फेमस होता? नहीं, because वो ऑलरेडी फेमस हैं और उन्हें ये बात पता है कि वो ऑलरेडी फेमस है, चाहे वो कुछ ना भी करे लोग तब भी उनके फैन रहेंगे। तो जब उन्हें पता ही है कि वो फेमस हैं, सारी दुनिया उनकी फैन है, he is the king बादशाह, ठीक है, तो उनमें कोई भी डेस्परेशन क्यों होगी? Then why would he be desperate? वो कभी डेस्परेशन से एक्ट ही नहीं करेंगे, उन्हें कभी ये थॉट ही नहीं आएगा कि अगर, मतलब सपोज अगर थॉट आता भी है तो, तो he knows that he is Shahrukh Khan, तो वो डेस्परेट कभी सोच ही नहीं सकते। अगर कोई थॉट आएगा भी ना तो ही is like यार ये झूठ है, because I know what is my reality right now.
उनका फोकस सिर्फ उसी थॉट पे होगा ना जो उनके सामने है। एंड उनके सामने क्या थॉट है? That he is already the Shahrukh Khan, he is already the Badshah, everybody is his fan, है ना? सो नो डेस्परेशन, उनमें कोई भी डेस्परेशन नाम का कोई एक हिंट भी नहीं होगा। तो ये डेस्परेशन जो है ना, ये सबसे बड़ी डिजीज है इस टाइम पे, ठीक है? वी हम ना बहुत जल्दी डेस्परेट एक्ट करने लग पड़ते हैं, हमें पेशेंस नाम की चीज़ नहीं होती, ठीक है, पहली चीज़। और हम बड़ा ज़्यादा अपने आप को ना इमोशनली अटैच कर देते हैं उस चीज़ के साथ, तभी हम डेस्परेट एक्ट करते हैं। यार काश अभी वो चीज़ अगर मेरे पास होती ना तो मैं ऐसे ऐसे कर रहा होता, यार अगर वो ऐसे होता ना तो मैं ऐसे ऐसे कर रहा होता, काश। This is desperation, this is a disease, this is a feeling of lack, this is disease. अब आप बोलोगे कि इस डिजीज का क्या मेडिसिन है, क्या दवाई है? तो इसका मेडिसिन है रेपिटेशन, ठीक है, रेपिटेशन, एफर्मेशन। अब आप बोलोगे कि रेपिटेशन किस चीज की, ऐसा क्या रिपीट करें, ऐसा हम क्यों रिपीट करें, ठीक है। सबसे बड़ा क्वेश्चन ही आता है कि हम रिपीट क्यों करें। देखो, अभी तक आपकी जो भी बिलीफ्स हैं, आपकी जो भी रियलिटी है, आप जो भी चीज़ें कर रहे हो और जो भी आपके साथ हो रहा है, इट्स जस्ट अ पैटर्न जिसमें आप फंसे हुए हो, क्योंकि आपने रिपीटेडली उन्हीं पैटर्न्स को बार बार जिया है, ठीक है। आप वैसे ही सोच रखते रहे हो, आप वैसा ही लाइफस्टाइल जीते रहे हो, आप वैसे ही लोगों के साथ उठते बैठते रहे हो, तो वो एकदम स्ट्रांग बन चुका है आपकी लाइफ में। आपको लगता है कि इसके अलावा और कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करता, यही सच है। तो अब इस पैटर्न को बदलने के लिए कि आपके पास आपकी डिजायर्स आ जाए, आपको अपनी एफर्मेशंस को रिपीट करना है, ठीक है। You have to repeat your affirmations, आपको रिपीट करना है, ठीक है, क्योंकि रेपिटेशन से ही आपका ये पैटर्न टूटेगा, आपकी ये डेस्परेशन खत्म होगी, आपको ये बिलीव होना स्टार्ट हो जाएगा कि आपकी मैनिफेस्टेशंस आपके पास हैं। ये repetition is the medicine of desperation. आप कोई भी एफर्मेशन बोलते हो, आपके साथ सौ और थॉट्स चल रहे होते हैं। मैंने इसके ऊपर पिछला वीडियो भी बनाया था कि आप जो भी रिपीट कर रहे हो, आप जो भी टेक्निक यूज कर रहे हो, उसके साथ आपने उस चीज से रिलेटेड कुछ भी नेगेटिव नहीं सोचना है। बट ऐसा होता है कि जब आप स्टार्ट करते हो ना, जब मैंने भी शुरुआत की थी, मैं जो भी एफर्मेशन बोलती थी ना, उसके साथ मुझे ट्वेंटी प्लस नेगेटिव थॉट्स आते थे। अब उन थॉट्स को चलने दो, आप रिपीट कर रहे हो, दिमाग में आने दो। अच्छा, आपने सबसे पहले क्या बोला? I have my manifestation. सबसे पहला क्वेश्चन उसके साथ क्या आया दिमाग में? अरे यार कहाँ पे है, मेरे को तो नहीं दिख रहा। फिर से आपने बोला I have all my manifestations. फिर आया कैसे होगा। थर्ड टाइम आपने बोला I have all my manifestations. फिर आया दिमाग में कौन करेगा। फिर से आपने बोला I have my manifestations. फिर दिमाग में आया यार ये तो इम्पॉसिबल है।
आपने फिर से बोला I have all my manifestations फिर दिमाग में आया, यार हो क्यों नहीं रहा? आपने फिर से बोला I have my manifestation फिर दिमाग में आया, यार पता नहीं कब होगा। मतलब आप बोल रहे हो और आपके साथ साथ थॉट्स चल रहे हो, उन थॉट्स को चलने दो, उन पे ध्यान मत दो। अपने आप को एक चीज क्लियर कट बोल दो कि जो भी थॉट आप अपनी चीज के साथ सोच रहे हो, आप अपने डिजायर्स के साथ जो भी थॉट यहाँ पे नेगेटिव सोच रहे हो, वो सब झूठ है। दिमाग को नहीं पता कि सच है कि झूठ है। सबकॉन्शियस माइंड कभी भी नहीं बोलता, कभी भी नहीं भाप सकता कि क्या सच है क्या झूठ है। उसके लिए वही सच है जो हम मानते हैं, चाहे वो अच्छा हो चाहे वो बुरा हो। तो थॉट्स चलते रहेंगे, आप अपना रेपिटेशन चालू रखो, लगे रहो, बस अफर्म करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ। इतना अफर्म करो, इतना अफर्म करो कि जब तक जो आपके थॉट्स दिमाग में चल रहे हैं नेगेटिव, वो चुप ना हो जाए, वो साइलेंस में ना चले जाए, मतलब कंप्लीटली ब्लैंक हो जाए आपका दिमाग, और जो आप लाइन बोल रहे हो बस वही लाइन आपके दिमाग में, आपके शरीर में, आपकी सोच में चलती रहे। फिर से आप बोलोगे <clears throat> I have my manifestation. फिर आप बोलोगे यार मेरे को तो Isha rajput ने बोला था कि इसके रिलेटेड कुछ नहीं सोचना है, तो मैं कुछ नहीं सोचूँगा, मैं सिर्फ यही बोलूँगा। फिर से आप बोलोगे I have all my manifestations. फिर से आप मेरी बात को ध्यान में रखोगे, फिर से आप बोलोगे I have all my manifestations, it is done for me right now, it is done for me right now, it is done, it is done for me right now. आप बोलते रहोगे, बोलते रहोगे, बोलते रहोगे, बोलते रहोगे, और एक टाइम के बाद आप बिलीव करना स्टार्ट कर लोगे। पहले वीक में नहीं होगा, सेकेंड वीक में नहीं होगा, थर्ड वीक में नहीं होगा, फोर्थ वीक में आदत पड़ जाएगी, फिफ्थ वीक में कॉन्फिडेंस आ जाएगा, सिक्स्थ वीक में you will start like behaving, seventh week में आपको बिलीव हो जाएगा कि यार ये तो सच है जो मैं भी बोल रही हूँ। एट्थ वीक में क्या पता आपकी डिजायर कंप्लीट हो जाए। It all depends कि आपने अपने आप के अंदर की जो डेस्परेशन है उसे कैसे खत्म किया है, आपने उस चीज के साथ अपने आप को कितने अच्छे तरीके से डिटैच किया हुआ है। You are not dependent on that thing. आपकी खुशी सिर्फ उस डिजायर से चिपकी हुई नहीं है। आपने अपने आप के अंदर की जो डेस्परेशन है उसे खत्म करके अपने आप को खुश रखना सिखाया कैसे हुआ है। It all depends on that. आपको सेल्फ वर्क करना पड़ता है अपने ऊपर, ठीक है। ये बात आपको कोई नहीं बताएगा because everybody sells hyped up shit on YouTube कि आप ऐसे करो वैसे करो, बट This is all true you have to be consistent आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ता है। स्टार्टिंग में तो मेरे को बहुत गुस्सा आता था कि यार ये सबको इनकी मैनिफेस्टेशन मिल जा रही है, मुझे क्यों नहीं मिल रही? Because मैं कंसिस्टेंट नहीं थी। I was never consistent मैं सुबह सोचती थी कि I will do this technique ठीक है? I will do I will follow this technique and शाम तक मेरे थॉट सारे नेगेटिव हो जाते थे। फिर मैंने धीरे धीरे क्या किया? I started repeating the affirmations again जब भी मुझे ऐसा लगता था कि मेरे अंदर वापस से वो डेस्परेशन जाग रही है, वापस से मेरे अंदर कोई डिजीज जाग रही है डेस्परेशन that is तो मैं अपने आप को एफर्मेशंस की मेडिसिन दे देती थी। एफर्मेशंस बोलना स्टार्ट कर देती थी, जिससे मेरे अंदर की सारी डेस्परेशन खत्म हो गई। Now I am like I am already satisfied with my desires जब आप ये सिक्स सेवन वीक्स के लिए करोगे ना तो आप सेम पर्सन नहीं रहोगे। You will never be the same आप देखना आप में कितना कॉन्फिडेंस आ गया होगा। आप में एक सिचुएशन को देखने का जो नजरिया होता है ना, वो बदल गया होगा। You will start behaving like that person that you want to be so first week में नहीं होता, कोई बात नहीं। सेकेंड वीक में नहीं होता, कोई बात नहीं। थर्ड वीक में नहीं होता, कोई बात नहीं। फोर्थ में हो जाएगा, फिफ्थ में हो जाएगा, सिक्स्थ में हो गया, सेवेंथ में you are at the top of your game. Just be consistent, repeat. Repetition is the medicine. Repeat your affirmations, repeat your manifestation techniques, repeat your visualization. It's all about repetition. Repeat, repeat. मेरे साथ बोलो, I have all the manifestations right now with me. I have all the manifestations that I want. I have all the manifestations that I want. I already have all the manifestations that I want. I already have all the manifestations that I want. I already have all the manifestations that I want. मेरी सारी डिजायर्स फुलफिल हो चुकी हैं। मेरी सारी डिजायर्स फुलफिल हो चुकी हैं। मेरी सारी डिजायर्स फुलफिल हो चुकी हैं। मेरी मैनिफेस्टेशंस सच हो चुकी हैं। मेरी मेहनत रंग लाई है। What ever it is, बस बोलते रहो, कॉन्फिडेंस के साथ बोलते रहो, बोलते रहो। स्टार्टिंग में बिलीव नहीं होगा, कोई बात नहीं, करते रहो, बस लगे रहो। Okay, and that's it, that's it. I hope, I hope आप सबको इस वीडियो से कुछ समझने को मिला हो। And I will see in the next video. Bye.